श्री गणेश के चरणों में हम सब से पहले शीश जुकाएं मात शार दे कृपा आपकी हम पर जो थोड़ी हो जाए राम दूत बजरंग बली की हम भगतों को कथा सुनाए रह जाए जो तूटी कोई हमसे भगतों उसको दियो भुलाए कथा का हम करते है वर्णन सुनलो अपना ध्यान लगाए राम भक्त है बड़े निराले बजरंगी है नाम कहाए भाई भरत बराबर कहकर जिनको खुद श्री राम बुलाए कैसे इनका जनम हुआ था बज़ देह कैसे बन जाए कैसे इनका जनम हुआ था गोतम रिशिबे खे थे एक तिर हरी भजन में ध्यान लगाए पुत्री अंजना खेल रही थी उनके पास गई है आए खेलते खेलते रिशिगोतम का दिया हरी से ध्यान हटाए क्रोध में भर कर शाप दे दिया मात कुवारी तू बन जाए भारी भूल हुई अंजना से पर अब क्या होए पच्छताए निस्चे कर लिया अपने मन में श्राप आपका व्यर्ध ही जाए खुद को बंद में करूं गुफा में पास मेरे जो कोई ना आए श्राप आपका दिया हुआ फिर पूरा ना कभी होने पाए श्राप आपका दिया हुआ फिर हुई गुपा में बंद अंजना वार पे दी एक शिला लगाए छोटा सा एक छिद्र है बाकी हवा मात्र बस जिससे आए करने को तब बैठ गई है श्राप न पूरा होने पाए रिशिमुनियों के कहे बचन पर सुना तभी ना खाली जाए समय का पहिया धीरे धीरे देखो भगतु चलता जाए आ गया है वो समय भी आखिर नहीं किसी से टाला जाए जब भसमा सुर्दानव ने लिया भोले से वरदान ये पाए हाथ गुमा दू जिसके सर पे भसम वही पर वो हो जाए हाथ गुमा दू जिसके सर पे बिना सोचे समझे ही भोले कहने लगे है हाथ उठाए देख दिया है भसमा सुर्द को वर होगा वैसा जैसी चाहा किन्तू वरपा कर वो पापी भसम उन्हें ही करने आए भूल का जो एहसास हुआ तो भागे भोले जान बचाए तीन लोक में घूम रहे हैं इस पापी से कोन बचाए विश्णू जी की शरण में आखिर भोले नाक सोयम है आए कहने लगे भसमा सुर्दानव भसम मुझे ही करना चाहे है विश्णू जी मुझे बचाओ शरण आपकी हम है आए है विश्णू जी मुझे बचाओ भोले नाथ का हाल देख कर पहले विश्णू जी मुसकाए पिन सोचे समझे ही तिया वर तभी तो भोले आप कहाए करता हूं मैं युक्ती कोई अंत्रधान तब तक हो जाए श्री हरी विश्णू ने अपना रूप मोहिनी लिया बनाए बनके मोहिनी भत मासुर के रस्ते में खुद ही है आये रूप मोहिनी जो देखा तो उसका मन भी गया लल चाए कहने लगी मोहिनी उससे बोलो भत मासुर कह जाए करो विवा तुम मेरे संग में अपने मन को क्यूं भरमाए करो विवा तुम मेरे संग में मोहिनी की मीखी बातों में भत मासुर भी गया है आये बोली मोहिनी खुशी मिलन की आओ हम नाचे और गाए कहने लगा है भस मासुर फिर करना नर्त हमें ना आये बोली मोहिनी ना चुम जैते आप भी वैते नाचित जाए नाचित नाचित मोहिनी ने दिया अपने सर पर हाथ घुमाए अनूसरन किया भस मासुर ने पापी भस्म वही हो जाए विश्णू जी ने भोले नाच को बस मासुर से लिया बचाए लगे पूछने भोले नाच फिर कैसे दिया उसको भरमाए लगे पूछने भोले नाच फिर कहने लगे विश्णू जी हमने लिया मोहिनी रूप बनाए जिसे देख भस मासुर का भी गया था भोले मन लल चाए कहने लगे है बोले नाच फिर हमको भी वही रूप दिखाए भस मासुर भरमाया जिसने रूप दियो वो हमें दिखाए विश्णू जी नाना करते है पर भोले गए जिद पर आए बात माननी पड़ी है उनकी वही रूप फिर लिया बनाए रूप मोहिनी जो देखा तो बिंदू दूर भोले हो जाए कापी धर्ती कापा अंबर यतन कोई ना समझ में आये कापी धर्ती कापा अंबर बिंदू दूर हुए जो भोले जहन कोई इतना कर पाए ना रायन ना रायन करते नारद जी फिर वहां पे आये बोले शाप है अंजना मा को बिंदू दान उन्हें किया जाए रिशी गोतम ने शाप दिया है पूरा तब वो होने पाए एक बास की पुंगी में लिया बोले का बिंदू रखवाए बीच गुफा बैठी है अंजना नारद जी ने दिया बताए भोले योगी वेश बना कर गुफा द्वार पर गए है आए भोले नाथ में गुफा द्वार पे आगर दिया है अलख जगाए भोले नाथ में गुफा द्वार पे गुफा में बैठी सुने अंजना एक जोगी रहा लख जगाए बोली बाबा श्राप हमें है भिक्षा देने हम ना आए भोले नाथ उनसे ये बोले भिक्षा दिक्षा कुछ ना चाहाए हमें तो प्यास लगी है देदी थोड़ा सा जलदियों पिलाए उससे पहले मंत्र भी देंगे छित्र से लो तुम कान लगाए जल तो बाद में हम पियेंगे पहले तुम्हें मंत्र दे जाए इतना सुनकर अंजना ने लिया कान छिद्र के पास लगाए खूक दिया बिंदू भोले ने पवन के जरीए गरभ में जाए खूक दिया बिंदू भोले ने कहने लगी अंजना है जोगी ये क्या तुमने कर दिया हाए कहने लगे हम ना है जोगी भोले ने दिया सच बतलाए समझो ना इस श्राप अंजना ये बालक बड़ा वीर कहाए राम भक्त के नाम से ये तो तीनों लोक में जाना जाए हनुमान के नाम से जाने और उद्रा अवतार कहाए पवन के जरीए अंजना मा के गर्भ में जो हनुमान है आए इसलिए तो पवन पुत्र के नाम से भी इन्हें जाना जाए रिशी गोतम ने शाप दिया था शाप नहीं वरदान कहाए रिशी गोतम ने शाप दिया था जनम हुआ जो बजरंगी का जैसा भोले दिया बताए बड़े ही बन शाली बालक है अंज नमाता देख हर शाए एक दिन देखा है सूरज को उनका मल है गया लल चाए लाल लाल फल लटक रहा है क्यों ना भूख मिटाई जाए उड़कर पहुँच गए है जट से मुख में सूरज लिया दबाए फिर तो घोरंधकार हो गया देवी देवता सब घबराए सूरे देव कहा लुक्त हो गए समझ किसी की कुछ ना आए अगर उदै वो नहीं हुए तो अंधकार जग में छा जाए अगर उदै वो नहीं हुए तो हनुमान ने निगला सूरज नारग जी ने दिया बताए सभी देव एकत्रित हो कर बजरंगी के पास में आए सूरे देव को मुक्त करो तुम सभी रहे उनको समझाए पर बजरंगी ना माने है बालक अपनी जिद पर आए सब देवों ने चाहा मनाना असर ना उनकी बात दिखाए इंद्र देव को हनुमान पर फिर तो क्रोध गया है आए क्रोध में भरकर इंद्र देव ने अपना वजर हिदिया चलाए मुर्छित हो हनुमान गिरे है पर सूरज बाहर ना आए मुर्छित हो हनुमान गिरे है इतना देखकर पवन देव भी जटते वहां गए है क्रोध तो हो गया इंद्र देव पर आपने वजर क्यू दिया चलाए छोटा सा बालक नादान है वार वजर का सहना पाए वेग रोक लिया पवन देव ने रहे है अपना क्रोध दिखाए वेग रुका जो पवन देव का सब प्राणी व्याकुल हो जाए जीवन संभव ना हो पाए वेग पवन का जो रुक जाए ब्रह्मा जी ने फिर आ करके दोनों को ही दिया समझाए हनुमान को भी दे दिया वर वजर दे उनकी दि बनाए हनुमान को भी दे दिया वर खुदरुतरा अवतार है बजरंग और कुछवर ब्रह्मा से पाए सब देवो ने दिया उनको वर शकती और भी बढ़ती जाए एक दिन खेलते खेलते वो तो रिशियों के आश्रम में आए यहां वहां करे उछल कूद और कभी हवा में उडते जाए रिशी मूक के पुत्र देख कर इन्हें उछलता डर ही जाए जान बूझ कर हनुमान फिल उनको और डराते जाए रोते रोते अपने पिता के पास में बालक गए है आए बोले वानर बड़ा ही उद्दंड जान बूझ कर हमें डराए बोले वानर बड़ा ही उद्दंड रिशी मूक ने शाप दिया है अपना बल फिर दिया भुलाए किन्तु उन्होंने इतना भी कहा जब तुमको कोई याद दिलाए कितना बल तुझ में है हनुमत वो सब याद तुम्हें आ जाए इश्किंधा परवत पर फिर तो हनुमान जी लोट ही आए वानर राज जहां सुगरीव है सेना में उनलिया मिलाए दशरत के घर राम जनम लिया खुद विश्णू अवतार कहाए बाल रूप हम भी देखेंगे भोले नाथ का जी लल चाय भोले नाथ बने है मदारी और वानर लिया उन्हें बनाए भोले नाथ बने है मदारी आये तो नो आयो ध्यानगरी कली गली में खेल दिखाए बड़ा हिया जब मदारी आया जो वानर का खेल दिखाए चलते चलते चरचाये तो राज महल में गई है आये कहने लगे है शिरी राम भी हम भी खेल देखना चाये दिया संदेशा भोले नाथ को जट से वो महलों में आये बजे डुग डुगी नाचे वानर राम देखकर बड़े हर शाये खेल दिखाकर चले मदारी जोला कांधेलिया उठाए और वानर की दोर भी पकड़ी पीछे पीछे चलता जाए और वानर की दोर भी पकड़ी शिरी राम बोले दशरत से हमें ये वानर दोत लवाए किन्तू भोले नाथ न माने थेल दिखाकर लोट ही जाए रूठ गए है शिरी राम फिर तशरत जी उन्हें रहे मनाए वही मदारी वाला वानर बोले दो हमको मंगवाए उनका मन बहलाने को है अने को वानर दिये है लाए शिरी राम को पसंद नहीं पर उन में से कोई भी आए आखिर राजा दशरत ने है हनुमान को लिया बुलाए सीने से लगा लिया राम ने बोले लीला रहे दिखाए सीने से लगा लिया राम ने कहने लगे है शिरी राम फिर अब हनुमान लोटके जाए किश किंधा पर हम आएंगे मिलन तभी तुम से हो पाए शिरी चरणों में हनुमान तो चल दिये अपना शीश जुकाए सीता स्वयंबर में शिरी राम ने लिया है शिव का धनुष उठाए ब्रतेंचा जो लगे चड़ाने तूट के दो तुकडे हो जाए मा सीता ने शिरी राम को वर माला है दी पहनाए लखन भरत और शत्रूगन का जनक पुरी में हुआ विवाहा अपनी अपनी पतनियों के संग लोट के सभी आयोध्या आए अपनी अपनी पतनियों के संग आयोध्या नगरी आज तो सारी खुशियों से ही जुमें जाए राजा दशरत शिरी राम को राज पाठ अब सोप न चाहें कैकै की दासी है मन्थरा उनके कान भरे है जाए राज तिलक जो हुआ राम को कद्र भरत की घट ही जाए तीन वचन मांगे थे आपने दो अभी पूरे ना हो पाए राम को तुम वनवास दिला दो और भरत राजा बन जाए मती घूम गई कैकै की भी जो उसकी बातों में आए दशरत को वचनों में गेर लिया चोदा वरस वनवास दिलाए दशरत को वचनों में गेर लिया चोदा वरस वनवास को फिर तो राम लखन और सीता आए पुत्र विरह में दशरत में भी तड़क के अपने प्रान गवाए आज वो वनवन भटक रहे है जो सारा संसार चलाए पंचवटी में आकर के फिर एक कुटिया है ली बनाए शुरूपन खारावन की बहना शिरी राम को मोहना चाए लखन लाल के पास में भेजी उसका जादू ना चल पाए नाक कान दिये काट लखन ने नकटी भूची दी है पनाए रावन ने फिर प्रतिशोध में मा सीता को हिया उठाए रावन ने फिर प्रतिशोध में सिया खोज को निकले है तो किश्किंदा परवत पर आए हनुमान ने ही सुगरीव से मित्र ता भी दी करवाए बाली का वध किया राम ने दिया मित्र का फरज निभाए ले करके फिर वानर से ना सिया खोज में सब लग जाए किन्तु राह में आया सागर जिसको लांग कोई ना पाए जामवंद ने हनुमान को दिया है बल का याद कराए हो गई दिक्तित काया उनकी भूला हुआ बल याद जो आए लेकर के शिर राम नशानी हनुमान लंका में जाए लेकर के शिर राम नशानी अशोक वाट का बैठी माता जिन्हें राम की आद सताए मुद्री कडे दी उन्हें राम की और चर्णों में शीष जुकाए बोले मा में राम दूत हूं चिन्ता आप करे अब नाए शिक्रियाए शिरी राम अब आपको भी लेंगे छुडवाए और संगहार करे रावन का क्यूं तुम्हें चिन्ता रही सताए भूक लगी है अब तो मुझको फल खाने को मन लल चाए दे दी आग्या सीता माने वो रावन के बाग में आए फल भी खाए बाग उजाडा प्रहरी भी सब मार भगाए फल भी खाए बाग उजाडा रावन को जो पता लगा तो अक्षै पुत्र को दिया पठाए परबज रंग बलीने भगतों अक्षै को दिया मार गिराए क्रोधित होकर रावन में फिर मेघनाथ को लिया बुलाए बोला उसवा नर को लाओ मेघनाथ तुम बंदी बनाए मेघनाथ है चला गरजता हनुमान नहीं वश में आए ब्रहम पाश फिर मेघनाथ ने बज रंगी पर दिया चलाए ब्रहम पाश में खुद ही बन गए ब्रहमा कादिया मान बढ़ाए सभा में ले आए रावन की रामन बढ़ा ही क्रोध दिखाए सभा में ले आए रावन की मृत्यू दंडो इस वानर को रावन ने दिया हुकम सुनाए छोटा भाई विभीशन उनका युद्ध की नीती रह समझाए दैर करो ना शिरी राम से और सीधा को दो लोटाए एहनकार वश रावन को पड़ कोई बात समझ ना आए मृत्यू दंड जो उचत नहीं तो दियो पूँछ में आग लगाए आग लगाई पूँछ में उनकी लंका को ही दिया जलाए सीता मां के पास में आकर रहे है उनकी धीर बंधाए चूडा मनी लेकर माता की हनुमान फिर लोट ही जाए चूडा मनी लेकर माता की सिया चुधी ले करके बजरंग जो ही रामा डल में आए शिरी राम ने खुश हो करके सीने से हैलिया लगाए और इधर से भक्त विभीशन शिरी राम की शरण में आए सागर पर से तू बनवाया दिया भक्त का फरज निभाए फिर लंका पर करी चड़ाई अब रावन की खैर है नाए हुआ भयंकर युद्ध है फिर तो एक एक करता नव है आए राम लखन ने सब वो मारे वानर से ना साथ निभाए लखन लाल और मेगनात में फिर तो भारी युद छिड़ जाए लखन लाल और मेगनात में मेगनात में लखन लाल पर दिया है शक्ती बान चलाए लखन लाल जिससे हुए मुर्छित वानर से ना शोक मनाए हनुमान ही वैद सुसैन को लंका से ले करके आए भूटी संजीवन लानी होगी सूर्यों दैते पहले आए तब ही बचेंगे प्राण लखन के वर ना संभव ना हो पाए शिरी राम फिर हनुमान को देख रहे है आस लगाए तेरे तिवा हनुमान कोई न ऐसा काम कठिन कर पाए संजीवन ले करके आओ लक्षमन के लो प्राण बचाए संजीवन ले करके आओ चले संजीवन लेने हनुमत शिरी राम कोशीश जुकाए एक साधू मिला उन्हे राह में राम राम जो रटता जाए राम भक्त को देख के हनुमत अपने मन में है हर शाय बोला साधू चले कहां तुम बूटी दूंगा यही मंगाए स्नान करो जाकर तब तक तुम बूटी जब तक आना जाए गए सरोवर में बजरंगी मकडी ने दिया भेद बताए काल नेमी ये तो दानव है जो साधू का वेश बनाए पटक के मारा बजरंगी ने दिया उसे पर लोक पठाए पटक के मारा बजरंगी ने काल नेमी को मार के हनुमत क्रोणगिरी परवत पर आये सारा परवत जगमग करता बूटी वो पहचान न पाये शिरी राम जपकर हनुमत ने परवत को ही लिया उठाए उड़े है जलता परवत लेकर आयो ध्या के उपर जो आये सोचा भरत ने दानव कोई परवत लिये कहां ये जाए बान खीच कर मारा उनको और धरा पर दिया गिराए हाए राम कह करके गिरे जब भरत बड़े ही रह बचता है हनुमान ने लंका युद का दिया है सारा हाल बताए हनुमान ने लंका युद का बोले भरत मिरे बान पे बैठो अभी में लंका दू पहुचाए हात जोड कर बोले बजरंग आप कस्त ना कोई उठाए शिरी राम की किरपा मुझ पर दूंगा बूटी में पहुचाए मार उडारी बजरंगी फिर लंका नगरी में है आए जहां पे मुर्छित पड़े लक्षमन शिरी राम आसू छलकाए बूटी लाकर दे दी उनको जो लक्षमन को दी है पिलाए प्रान बचाए लखन लाल के राम प्रभु भी बड़ हर शाय भरत बराबर भाई कहकर सीने से हैलिया लगाए भरत बराबर भाई कहकर हुई युद्ध में विजै राम की रावन दिया पर लोक पठाए शिरी राम के जैकारे थे वानर से ना बोलती जाए सीता मैया को छुडवा करें लोट के सभी आयोध्या आए आयोध्या वासियोंने स्वागत में उनके घीके दीप जलाए लंका विजै की खुशी राम को सबको ही उपहार बटाएं सचे मोतियों की माला भी आपके हिस्ते गई है आए चबा चबा कर दातों तले है सारे हिमों की तोड़ गिराएं देख के हतने लगे विभी भीशन आखिरवानर जात कहाएं देख के हतने लगे विभीशन हज करके डब लगे पूछने क्यूं ये मोति तोड़ गिराएं कहा आपने देख रहा मैं क्या इन में सिया राम समाएं ताना दिया विभीशन ने फिल इन में राम कहां से आएं आपके हिस्ते में भी बसे क्या हमको भी जरदियों दिखाएं सीना भाड के अपना आपने सिया राम के दर्श कराएं लाम भक्त कोई आपके जैसा हे बजरंगी ना हो पाएं हंस राज रेलहन पर किरपा अपनी रखना सता बनाएं नमन तुम्हें करती है चनकल फोजी सुरेश भी चीश जुकाएं नमन तुम्हें करती है चनकल